नमस्कार आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि हवाई जहाज गुजरने के बाद सफेद लकीर आखिर क्या है हवाई जहाज और रॉकेट्स के गुजरने के बाद हम देखते हैं कि एक सफेद लकीर सी बन जाती है कंट्रेल्स भी बादनी होते हैं पर वे आम बादलों की तरह नहीं बनते यह हवाई जहाजा रॉकेट से बनते हैं और काफी उचाई पर ही बनते हैं जमीन से गरीबाट किलोमीटर उपर और माइनस 40 डिगरी सेल्सियस में इस तरह के बादल बनते हैं इनके बननी की प्रक्रिया है कि हवाई जहाजा रॉकेट के एक्जॉस से एरोसॉल्स निकलता है यानि यह तरह का धुवा निकलता है जब आसमान की नमी इस एरोसॉल्स के साथ जम जाती है तो यह कंट्रेल्स के रूप में सामने आती है कंड्रेल्स सबसे पहले दूसरे विश्रेदों के दारां 120 में लेखे गए थे ये कंड्रेल्स कुछी समय में गायब भी हो जाते हैं जैसे ही विमान आगे जाता है ये कुछ समय बाद लुप्ट हो जाते हैं ये कंद्रेल्स लंबी लाई ने हो थी जो आसमान में विवान के बाद दिखाई देती है इनके बनने का बारण हवा में नमी और एरो सुल्स होता है कंद्रेल्स दो शब्दों से मिलकर बनाया गया शब्द है जिन्ने कंदेंसीशन ट्रेल्स भी कहा जाता है तो अगर अभी तक आप इस सपेद लगीर को धुआ मानते थे तो जानने कि धुआ नहीं बादल है